नमस्कार स्टूडेंट, आपका स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल। आज हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं आपके vitamin se sambndhit प्रश्नों के बारे में, जो आपके हर एक एग्जाम के अंदर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप होते हैं। उन्हीं क्वेश्चनों के बारे में बा-, बात करेंगे जो आपके हर एक एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे vitamin se sambndhit prshan। इसमें हम देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले कि जो vitamin है, इस vitamin की खोज किसने की थी, तो आपके फंक नामक वैज्ञानिक ने vitamin की खोज की थी 1911 में। नेक्स्ट बात ध्यान में रखने की इससे ऊर्जा नहीं मिलती, जो vitamin होती है इससे आपको एनर्जी प्राप्त नहीं होती, लेकिन शरीर की उपापचय में ये आपके vitamin बहुत काम आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपके सामने vitamin के प्रकार। Vitamin के दो प्रकार है, एक तो पानी में घुलनशील और एक आपके वसा में घुलनशील। पानी में घुलनशील vitamin है, अगर इसकी ट्रिक्स याद रखनी है तो आप याद रख सकते हो यहाँ पे डब्ल्यूबीसी के द्वारा। कैसे याद रख सकते हो, डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यू का मतलब हो जाएगा यहाँ पे वाटर, डब्ल्यू का मतलब क्या हो जाएगा वाटर। बी और यहाँ पे सी क्या, ये आपके दो vitamin हो जाएंगे, तो बी और सी आपके पानी के अंदर घुलनशील है। बाकी वाले बी और सी को छोड़कर जितने भी vitamin है वो सारे के सारे किसके अंदर घुलनशील है, वसा में घुलनशील है। उनको याद रख सकते हो आप कीड़ा। कैसे याद रख सकते हो, कीड़ा। Vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये सारे के सारे किसके अंदर घुलनशील हो जाएंगे, यहाँ पे वसा के अंदर घुलनशील हो जाएंगे। नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे, नेक्स्ट हमारे सामने यहाँ पे vitamin a के बारे में। किसके बारे में, vitamin a. पहली बात ध्यान में रखना, vitamin a के द्वारा रतौंधी रोग होता है। रासायनिक नाम क्या है यहाँ पे, रेटिनॉल, और इसे गोल्डन राइस में सर्वाधिक पाया जाता है। जो vitamin a होता है ये आपकी गोल्डन राइस, जिसे हम सुनहरा चावल भी कह सकते हैं, उसके अंदर vitamin a ज्यादा पाई जाती है। और इसके अलावा गाजर में भी vitamin a होता है। नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पे है वो है आपके vitamin b। तो vitamin b है, इस vitamin B one, B nine और बी ट्वेल्व, ये आपके तीन बहुत इंपॉर्टेंट याद रखने। ऐसे इसके अनेक सारे प्रकार होते हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम में पूछने लायक है वो vitamin B one, B nine और बी ट्वेल्व, और इनमें से भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो आपके बी ट्वेल्व। तो vitamin बी वन है, इसका रासायनिक नाम यहाँ पे थायमिन, और इसके द्वारा बेरी बेरी रोग होता है। कौन सा रोग होता है, बेरी बेरी रोग। नेक्स्ट यहाँ पे बी नाइन का जो रासायनिक नाम है वो आपके फोलिक अम्ल, और इसके द्वारा एनीमिया रोग होता है। और बी ट्वेल्व जो आपके vitamin है इसका नाम हो जाएगा यहाँ पे साइनोकोबालामिन, और इसके द्वारा भी कौन सा रोग होता है, एनीमिया रोग। लेकिन एक विशेष बात यहाँ पे याद रखने लायक ये बात है कि इसके अंदर कोबाल्ट धातु पाई जाती है। कौन सी धातु पाई जाती है यहाँ पे, कोबाल्ट धातु पाई जाती है। इस बात को विशेष तौर से याद रखना, चीजें क्लियर है यहाँ पे। इसके अलावा प्रेगनेंसी के समय अगर यहाँ पे ब्लड की कमी हो जाती है महिला के अंदर, तो उसको यहाँ पे बी नाइन vitamin दिया जाता है। कौन सा vitamin दिया जाता है, बी नाइन vitamin दिया जाता है। फिर हम नेक्स्ट चलते हैं हमारे सामने यहाँ पे vitamin c के बारे में। किसके बारे में? vitamin c. तो vitamin c का जो रासायनिक नाम है वो आपके एस्कॉर्बिक एसिड, और इसके द्वारा जो रोग होता है vitamin c के द्वारा रोग कौन सा होता है यहाँ पे? स्कर्वी रोग। कौन सा रोग होता है? स्कर्वी रोग। इसके अलावा इस रोग को यहाँ पे नाविक रोग भी कहा जाता है। कौन सा रोग कहा जाता है इसको? नाविक रोग। और ये आपके खट्टे फलों में पाया जाता है। जो आपके vitamin c होता है ये सबसे अधिक कौन से फलों में पाया जाता है? खट्टे फलों में, जैसे कि नींबू हुआ, संतरा हुआ, ठीक है। नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पे जो vitamin आ रहा है वो vitamin आपके सामने यहाँ पे vitamin d. Vitamin d का जो रासायनिक नाम है वो आपके कैल्सीफेरॉल, और इसके द्वारा ध्यान रखना रिकेट्स रोग होता है। ये जो बच्चों में रोग होता है उस रोग को हम क्या कहते हैं यहाँ पे? रिकेट्स रोग। लेकिन नेक्स्ट बात ध्यान में रखना कि वयस्कों के अंदर जो रोग होता है vitamin बी डी की कमी से, वो आपको ऑस्टियोमलेशिया रोग होता है। कौन सा? ऑस्टियोमल ऑस्टियोमलेशिया। इसके अलावा सूर्य के प्रकाश के द्वारा भी कौन सा vitamin प्राप्त होता है हमें यहाँ पे? vitamin d प्राप्त होता है। ये मुख्य रूप से ध्यान रखना। नेक्स्ट बात ध्यान रखना यहाँ पे नेक्स्ट जो vitamin आ रहा है vitamin e, और इस vitamin e के बारे में आपको देखो कौन कौन सी बातें ध्यान में रखनी है। तो vitamin e का जो रासायनिक नाम है वो आपकी टोकोफेरोल है, और इसके द्वारा जनन क्षमता कम हो जाती है। अगर ये vitamin e की कमी हो जाए तो जनन क्षमता कमी हो जाती है, या फिर हम बोल सकते हैं नपुंसक हो जाते हैं। इसके अलावा ये किसके अंदर पाया जाता है सर्वाधिक vitamin e? तो ये पाया जाता है आपके अंकुरित बीजों के अंदर और हरी सब्जियों के अंदर vitamin e सर्वाधिक होता है। नोट पॉइंट ये ध्यान में रखना कि जो vitamin e है इसे ब्यूटी का vitamin भी कहा जाता है। कौन सा vitamin कहा जाता है इसको? beauty vitamin भी कहा जाता है। और इसके बाद में है नेक्स्ट यहाँ पे vitamin k, और vitamin k का जो रासायनिक नाम है वो आपके फिलोक्विनोन। सारे vitamin एकदम अच्छे से याद रखना, एग्जाम के अंदर यहाँ से एकदम जरूर क्वेश्चन पूछा जाता है। देखो हम यहाँ पे यही सीरीज चलाएंगे जो आपके एग्जाम के अंदर यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसा टॉपिक उठाएंगे जहां से एग्जाम पक, एग्जाम के अंदर पक्का क्वेश्चन आता है। फिर नेक्स्ट आपके ध्यान रखना कि vitamin k के द्वारा रक्त का थक्का बनता है, और इसके अलावा प्लेटलेट्स भी ऐसी है जो हमारे शरीर के अंदर रक्त का थक्का बनाने का कार्य करती है, या फिर हम कह सकते हैं यहाँ पे ब्लड क्लोटिंग का कार्य करती है। किसका कार्य करती है यहाँ पे? ब्लड क्लोटिंग का कार्य करती है। नेक्स्ट ये आपके टमाटर, इसके अलावा हरी सब्जियां और आपके आंत्र के अंदर ये आपके सबसे अधिक पाया जाता है यहाँ पे vitamin k. नेक्स्ट है आपके सामने यहाँ पे, और वो है आपके सामने एक यहाँ पे क्वेश्चन, और वो क्वेश्चन का आंसर आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है कमेंट बॉक्स के अंदर कि जो हार्मोन है, हार्मोन कौन से vitamin को कहा जाता है। हमने जितने भी vitamin पढ़े थे, ए vitamin, इसके अलावा बी पढ़ा, इसके अलावा सी पढ़ा, डी पढ़ा, ई पढ़ा और के पढ़ा, इनमें से आपके कौन से vitamin को हार्मोन का vitamin भी कहा जाता है, ये आपको कमेंट करके यहाँ पे बिल्कुल आपको बताना है कमेंट बॉक्स के अंदर कि हार्मोन कौन से vitamin को कहा जाता है। और जो भी स्टूडेंट यहाँ पे पहले आंसर देगा उसको नेक्स्ट वीडियो के अंदर यहाँ पे नाम लिया जाएगा और उसका करेक्ट आंसर यहाँ पे बता दिया जाएगा।